oxygen विवाद में घिरे Agra के paras hospital के नाम देर शाम एक और बड़ा विवाद जुड़ गया। अस्पताल सीज किए जाने के आदेश के बाद हॉस्पिटल के स्टाफ ने हॉस्पिटल के गेट पर जमकर गुंडागर्दी दिखाई।
अस्पताल प्रशासन का विरोध कर रहे थे, जिसमें अस्पताल प्रशासन की तरफ से और कुछ
आपको बता दें कि अस्पताल के बाहर खड़े लोगों के साथ इन लोगों ने जमकर मारपीट की। अस्पताल के स्टाफ की गुंडई कैमरे में साफ साफ नजर आ रही है। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। पुलिस अधिकारियों ने वायरल वीडियो पर संज्ञान लिया है और कार्रवाई की बात कर रहे हैं।
फिलहाल आज सील करने के आदेश हुए थे। आप तस्वीरें देखें, बिल्कुल तस्वीरें देखें कि कितनी बुरी तरीके से मारा जा रहा है।
और ये देखिए, तीन तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर जब अस्पताल को सील किया गया। दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि ये अस्पताल के ही कर्मचारी हैं, गुंडे हैं कहिए, कि जो अस्पताल के बाहर खड़े लोग थे उनके साथ जमकर इन लोगों ने मारपीट की। और तीसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं उस अस्पताल से शिफ्ट किए जा रहे मरीजों की तस्वीरें, क्योंकि कल ही जो वीडियो आया था सामने उसमें साफ देखा गया था और सुना गया था साफ तौर पर कि किस तरह से oxygen बंद करने का mock drill किया गया था। 5 मिनट तक oxygen की सप्लाई बंद कर दी गई थी, जिससे 22 मरीजों की मौत की बात सामने आ रही है, जिसके बाद ये बवाल, ये हंगामा जो है वो सामने आया। और उसके बाद जब इस अस्पताल को, पारस अस्पताल को सील किया गया तो अस्पताल के गुंडों ने अस्पताल के बाहर लोगों को जमकर पीटा।
देखिए, एक फैक्ट है कि यह वीडियो बहुत छोटे छोटे से चार पार्ट में आया है। अगर किसी ने 28 तारीख को रिकॉर्डिंग कर रहा था तो एक साथ कई बातें की होंगी उन्होंने और सिर्फ काम की बातें कट करके दिखाई गई है। उचित होगा जिन्होंने भी रिकॉर्डिंग बनाई है सारा एक साथ सारा वीडियो दे दें। जहां जो एफआईआर हुआ है, मैंने उसको आईओ को कहा भी है कि आप एक बार जिन्होंने भी वीडियो बनाया है उनसे फुल वीडियो ले लीजिए और एक बार पुलिस तहकीकात कर लेगा कितना डॉक्टर्ड है, क्या कहा है उन्होंने। अभी तो जो उनकी आवाज़ थी जो मैच करती है प्राइमा फेसाई जितना हम लोगों को लगा उसके तहत कार्रवाई की गई है, बट अगेन पुलिस इन्वेस्टिगेट कर लेगी, ऑडियो पूरा ले लेगी, उसमें कौन सा इनका पार्ट है, क्या कुछ डॉक्टर है, उसको पहचान कर लेगी, then will take action according to that.
हमारे लिए वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए Aaj Tak.